नमस्कार दोस्तों, wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे कल मार्केट का मूवमेंट कैसा रह सकता है। कल मेरे को एक्सपेक्टेशंस लग रहा है कि एक Bank Nifty बड़ा मूव दे सकता है, आइदर द अपसाइड और आइदर द डाउन साइड। तो इसी चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं कि कल Bank Nifty में क्या बड़ा धमाका होगा या नहीं होगा। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं और कल का मूवमेंट मार्केट का कैसा रह सकता है इस चीज़ को समझने की कोशिश कर रहे हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ हम Nifty के चार्ट की बात करेंगे, देन हम ऑप्शन चेन के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले देखो Nifty का चार्ट बहुत ही प्यारा, एक बहुत ही अच्छा सेटअप बना हुआ है Nifty के अंदर और Bank Nifty के अंदर, और कल का वो डे हो सकता है जिस दिन एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे कमाने को मिल सकता है। देखो आप यहाँ पे देख सकते हो ये Nifty का चार्ट है। यहाँ से ये Nifty आपको यहाँ से क्लियरली ये गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। ऊपर से यहाँ पे आपका 15,422 के लेवल से, यानी जो इसने हाई बनाया 430 का हाई बना के एक स्ट्रेट लाइन में ये पूरा गिरता हुआ दिखाई दे रहा है आपको। अब ये एक स्ट्रेट लाइन में जो गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, इसमें जो लो बनाया इसने कितना 14,637 का बनाया, यानी 14637 का लो बनाया। आज मार्केट कह सकते हैं एक कंसोलिडेशन में चला गया। कंसोलिडेशन में चला गया, इसका मतलब क्या है कि देखो ऊपर से गिरा, कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेशन हुआ यहाँ पे, और कंसोलिडेशन के होने के बाद एक ब्रेकडाउन या एक ऊपर ब्रेकआउट भी हो सकता है। अगर हम क्लोजिंग बाइज देखें तो देखो Nifty ने जो क्लोजिंग दी है वो 14,700 के पास की दी है, तो there will be the chances कल यहाँ पे मार्केट ऊपर से गिरा, कंसोलिडेट किया और फिर एक ब्रेकडाउन दोबारा से दिखा सकता है। यानी आपको एक कल एक काफ़ी शार्प गिरावट देखने को मिल सकती है करीब 200 से 250 पॉइंट की Nifty के अंदर। तो उसके लिए मैंने जो प्रिपरेशन करी है वो यही है। देखो पहली चीज़ तो ये है कि मैंने 14,800 के ऊपर की जो कॉल्स हैं वो सेल कर रखी हैं। मैं हूँ शॉर्ट में ही, लेकिन मैं 14,800 के ऊपर से मैं कॉल शॉर्ट करके बैठा हुआ हूँ, क्योंकि मैं आज शॉर्ट में नहीं हूँ, मैं पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से कंटिन्यूसली शॉर्ट में हूँ। वेनसडे का ट्रेडिंग सेशन था शॉर्ट में था, थर्सडे शॉर्ट में मैंने आपको बोला, फ्राइडे शॉर्ट में मैंने आपको बोला, इवन मंडे शॉर्ट भी किया हुआ है। आज भी जब ऊपर गया था तो मैंने कुछ पोजीशन ऐड करी है, लेकिन कल मैं क्या करूँगा उस चीज़ को मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो आज कंटिन्यूसली Nifty ने 14,700 को होल्ड किया है, ठीक है। तो कल के दिन इंपॉर्टेंट लेवल क्या रहेगा, 14,700 ही रहेगा। अगर हम 14,700 के ऑप्शन चेन में जाएं और देखें और समझने की कोशिश करें, 14,700 की पुट पे आपको कितना ओआई दिख रहा है, आप ओआई पे फोकस करिए यहाँ पे कि यहाँ पे कितना ओआई दिख रहा है, टोटल 51,438, समझ रहे हैं, करीब करीब पचास हज़ार से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे पुट पे खड़ा हुआ है, चौदह हज़ार सात सौ की पुट पे, ठीक है। चौदह हज़ार सात सौ की कॉल की बात करें तो यहाँ पे कितना है आपको दिख रहा है क्लियरली, कितना, three five three four nine. Simple सी चीज़ है, पैंतीस हज़ार तीन सौ उनचास यहाँ पे आपको कॉल साइड पे दिख रहा है। यानी जाहिर सी बात है चौदह हज़ार सात सौ की पुट पे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। इट्स मीन कि कल का अगर लेवल, क्योंकि हम गिर रहे हैं, हम नेगेटिव ट्रेंड में हैं, अगर हम कल के लेवल में यानी जो आज हमने चौदह हज़ार सात सौ होल्ड करने की कोशिश करी है इसके नीचे जाते हैं तो क्या होगा, जाहिर सी बात है चौदह हज़ार सात सौ पे कॉल राइटर्स बढ़ेंगे, क्योंकि जब मैं बोल रहा हूँ कि मैं नेगेटिव हूँ तो जाहिर सी बात है मैं तेरह हज़ार आठ सौ, जो चौदह हज़ार आठ सौ की जो मैंने कॉल बेच रखी है इसका प्रीमियम घट जाएगा तो मैं नीचे शिफ्ट होऊंगा तो चौदह हज़ार सात सौ की कॉल बेचूंगा। प्लस साथ ही में क्या होगा कि जो पुट पे हैं, ये जो पुट पे ओपन इंटरेस्ट है, ये ओपन इंटरेस्ट मार्केट में क्या करेगा, इनको प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगी। क्या स्टार्ट होगी कि इन लोगों ने जो पुट बेच रखी है, जाहिर सी बात है अगर किसी ने आज के दिन में बेची है, मान लो अस्सी रुपये पे बेची हुई है, जिसको लगता है चौदह हज़ार सात सौ के नीचे Nifty नहीं जाएगा, तो अगर ये नीचे जाएगा तो क्या है कि यहाँ पे जिन्होंने लॉन्ग किए हुए हैं उनकी अनवाइंडिंग भी मार्केट को नीचे ले जाने में हेल्प करेगी। तो नेगेटिव ट्रेंड है, अगर चौदह हज़ार सात सौ के नीचे Nifty ट्रेड करता रहता है तो मैं यहाँ पे शॉर्ट करना पसंद करूँगा। पसंद शॉर्ट अगर मैं बाय साइड पे अगर मैं ऑप्शन बाय करूँगा तो कौन सा बाय करना पसंद करूँगा, ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। चौदह हज़ार छः सौ की पुट का जो प्रीमियम है फोर्टी सेवन रुपीज़ चल रहा है, जो कि कह सकते हैं कि एक ठीक ठाक सा प्रीमियम है। मैं इसको बाय करना पसंद करूँगा और चौदह हज़ार सात सौ की मैं कॉल को सेल करना पसंद करूँगा। सिंपल सी चीज़ है, चौदह हज़ार सात सौ की कॉल सेल कर दूंगा मैं अगर चौदह हज़ार सात सौ के नीचे Nifty चला जाता है। चौदह हज़ार आठ सौ के ऊपर की मैंने ऑलरेडी सेल कर रखी है, तो चौदह हज़ार सात सौ की मैं कॉल सेल करना पसंद करूँगा। साथ ही मैं, मैं एक बड़ी गिरावट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो मैं पुट भी बाय कर लूँगा चौदह हज़ार छः सौ की, यानी मैं मंदी में ही हूँ लेकिन मैं ऑप्शन बाय भी कर रहा हूँ यहाँ पे। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि अगर चौदह हज़ार सात सौ के नीचे मार्केट कंटिन्यूसली गिरना स्टार्ट करता है तो there will be the chances कि Nifty में दो सौ पॉइंट से लेके ढाई सौ पॉइंट तक की गिरावट देखने को मिल सकती है, तो एक बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे कमाने को मिल सकता है। अदरवाइज़ जो प्रीमियम है वो मेरा लॉस में है। अगर मार्केट साइडवेज चला जाता है तो इस प्रीमियम की वैल्यू अराउंड शायद थर्टी फाइव टू थर्टी तक जा सकती है। अगर मार्केट रिकवर करता है तो चौदह हज़ार आठ सौ पचास मेरा स्टॉप लॉस है, फाइनल स्टॉप लॉस जो आज का हाई है वो मेरा फाइनल स्टॉप लॉस है। मैं अपनी पोजीशन सारी स्क्वायर ऑफ कर दूंगा। ये चीज़ आप समझ लीजिए। जिन लोगों को और यहाँ पे कम शॉर्ट में कह सकते हैं कि छोटे स्टॉप लॉस में काम करना है वो चौदह हज़ार आठ सौ का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, या फिर आप ये हाई भी ले सकते हो चौदह हज़ार सात सौ पिचासी का ये हाई भी आप लेके आप ट्रेड कर सकते हो। मैं ये स्टॉप लॉस आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो वॉलेटिलिटी है वो मार्केट की ज़्यादा है, तो ऐसी वॉलेटिलिटी में थोड़ा सा क्या होता है, पोजीशन आपकी कभी कभार मार्केट ऊपर जाके ही गिर जाता है, तो आप ये स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। लेकिन अगर आप थोड़ा लॉजिकली देखोगे तो 14,700 के नीचे आपको शॉर्ट करना है, 14,700 के ऊपर आप निकलता है तो आप अपनी शॉर्ट की पोजीशन अपनी स्क्वायर ऑफ कर सकते हो टेम्प्रेरी बेसिस पे। 14,700 के नीचे ही आपको शॉर्ट करना है। ये Nifty का सेटअप है। अगर आप Bank Nifty के सेटअप की बात करें जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटअप है, उसकी हम मैं बात करता हूँ। Bank Nifty क्लियरली आपको दिख रहा है ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया और एक कंसोलिडेशन करने लगा। कितने घंटे का कंसोलिडेशन है? करीब करीब साढ़े ग्यारह बजे एंटर हुआ इस चैनल में और साढ़े तीन बजे तक इसी चैनल के अंदर ट्रेड करता रहा। चार घंटे के आसपास का आपका कंसोलिडेशन है। चार घंटे के कंसोलिडेशन में पैंतीस हज़ार तीन सौ के ऊपर कामकाज नहीं किया और पैंतीस हज़ार के नीचे कामकाज नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि अगर कल इस चैनल से बाहर Bank Nifty निकलता है, either the upside either the downside, एक 300 से 400 या 500 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल सकता है, 500 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन किस साइड ज़्यादा करना चाहिए उस चीज़ को मैं आपको बता देता हूँ। देखो, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ। यहाँ पे मैं जो ट्रेड करने वाला हूँ वो नीचे की साइड करने वाला हूँ, ऊपर की साइड पे मैं नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा, इसके पीछे का रीज़न ये है कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ तक काफ़ी एग्रेसिवली कॉल राइटिंग हो रखी है, तो ऊपर के लेवल पे थोड़ी सी वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी। नीचे के लेवल पे क्या है कि यहाँ से कंटिन्यूसली मार्केट ट्रेंडिंग भी हो सकता है, तो एक गिरावट देखने को मिल सकती है। पैंतीस हज़ार के नीचे अगर Bank Nifty कामकाज करता रहता है तो मैं शॉर्ट में रहूँगा और जो मेरा टारगेट होगा करीब करीब चौंतीस हज़ार दो सौ तक का होगा, यानी थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे मेरे को Bank Nifty शॉर्ट ही करूँगा और टारगेट जो मैं होल्ड करूँगा वो करीब थर्टी फोर थ्री हंड्रेड के लिए मैं टारगेट होल्ड करूँगा, यानी सात सौ पॉइंट की गिरावट का एक्सपेक्टेशंस मेरे को यहाँ पे लग रहा है। कौन सा ऑप्शन मैं बाय करना पसंद करूँगा उस चीज़ को मैं आपको बता देता हूँ। हालांकि मैं ऑलरेडी Bank Nifty में शॉर्ट हूँ, करीब करीब आपका थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड के ऊपर की मैंने कॉल सेल कर रखी है, इवन मैंने थर्टी फाइव फोर हंड्रेड की भी सेल कर रखी है। कुछ छोटी पोजीशन थर्टी फाइव थ्री हंड्रेड और थर्टी फाइव में बनी हुई है। अगर नीचे जाता है, पैंतीस हज़ार के नीचे जाता है तो मैं उनको भी थोड़ा सा और ऐड ऑन करने की कोशिश करूँगा। ये सारे Option SELLING की हैं, इसमें मैं हेज भी हूँ, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये चीज़ है, हेजिंग के लिए मैंने थोड़ा सा दूर के एक ऑप्शंस बाय भी कर रखे हैं ताकि यहाँ से अगर कोई फास्ट रिवर्सल आता है तो मेरे को बड़ा लॉस ना हो। तो यहाँ पे जो मैं कॉल बाय करने की, पुट बाय करने की कोशिश करूँगा वो कौन सी होगी उस चीज़ को मैं आपको बता देता हूँ। देखो, सबसे पहले आप समझो कि आप क्या देख क्या रहे हो मार्केट में। जैसे कि मैं अपना व्यू देखूं, मैं ये देख रहा हूं कि पैंतीस हज़ार के नीचे अगर Bank Nifty जाता है तो चांसेस इज़ वेरी हाई कि यहाँ पे एक 700 पॉइंट का करेक्शन देखने को मिल सकता है। क्यों देखने को मिल सकता है उसको हम थोड़ा सा चार्ट को छोटा कर लेते हैं और समझते हैं। देखो, ये एक लेवल था, ये देखो, ठीक है, ये एक लेवल था सपोर्ट का, मार्केट यहीं पे सपोर्ट ले रहा है। ये पूरा जो मूवमेंट था आपको दिख रहा है थर्टी फोर टू हंड्रेड से लेके ये एक पूरा मूवमेंट था, ये बहुत फास्ट मूवमेंट आया था, ठीक है, ये फास्ट मूवमेंट आया था, तो ये जो मूवमेंट है ये पूरा डाइल्यूट हो सकता है, ठीक है। और अगर हम इसको ब्रेक करते हैं तो फिर मैक्सिमम चांसेस हैं कि हम थर्टी थ्री थाउजेंड तक भी जा सकते हैं, ठीक है ना। तो आप क्लियरली समझ लीजिए कि इस लेवल के बाद आपको फुल शॉर्ट में बैठना चाहिए अगर आप चाहते हो एक बड़ा प्रॉफिट कमाने का। अगर चौंतीस हज़ार के नीचे गया तो हज़ार पॉइंट की गिरावट Bank Nifty दिखा देगा, लेकिन वो अभी दूर है। हमारे पास जो व्यू है वो यही है कि पैंतीस हज़ार के नीचे आपको शॉर्ट करना चाहिए। जो टारगेट है वो आपका ये नेक्स्ट टारगेट बन रहा है जो कि करीब आपका चौंतीस हज़ार दो सौ पचास पे आता है। इस टारगेट के लिए आपको शॉर्ट करना चाहिए। तो इस टारगेट के लिए अगर आप शॉर्ट करना चाहते हैं और सस्ते में शॉर्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं ज़्यादा बड़ा रिस्क ना लो और प्रॉफिट ज़्यादा मिल जाए, तो इसमें आप क्या कर सकते हो, थर्टी फोर सेवन हंड्रेड की ये जो पुट है इसको बाय कर सकते हो। एक सौ चालीस रुपये की चल रही है ये, आज की क्लोजिंग वन फोर्टी है। इसका टारगेट आपको तीन सौ से साढ़े तीन सौ या चार सौ तक भी मिल सकता है अगर यहाँ से Bank Nifty ब्रेकडाउन देके नीचे जाएगा, क्योंकि एक गिरावट का जो एरिया है वो थोड़ा सा बड़ा है। सात सौ पॉइंट अगर गिर गया तो इस ऑप्शन की वैल्यू काफ़ी अच्छी, इस ऑप्शन की वैल्यू ऑलमोस्ट अगर चौंतीस हज़ार तीन सौ तक पहुँच गया तो इस ऑप्शन की वैल्यू छः सौ रुपये तक जा सकती है, क्योंकि चार सौ का ये डिफरेंस है और दो करीब करीब आपका एक सौ पचास का ये प्रीमियम है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट छः सौ तक इसकी वैल्यू जा सकती है, क्योंकि इन द मनी जाने के बाद तो ऑप्शन और तेज़ी से भागता है। अगर आप थोड़ा सा कम रिस्क लेना चाहते हो, आप सीधा सीधा एक लॉटरी की तरह प्ले करना चाहते हो, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप थर्टी फोर फाइव हंड्रेड की पुट खरीद सकते हो। थर्टी फोर फाइव हंड्रेड की पुट नाइन्टी सिक्स पे चल रही है। मैं कहता हूँ अगर आप इसको ख़रीदते हो तो आप इसको प्ले आउट कर सकते हो। इसका आप थर्टी का स्टॉप लॉस लगा के इसको आप ट्रेड कर सकते हो। ये चीज़ है, यानी मैं थर्टी फोर सेवन हंड्रेड की नीचे की पुट बाय करना पसंद करूँगा, क्योंकि ऊपर का प्रीमियम ज़्यादा है और मैं शॉर्ट कर रहा हूँ तो जाहिर सी बात है मेरा व्यू थोड़ा सा पॉइंट्स ज़्यादा गिरने का है, तो मैं आउट ऑफ द मनी लूँगा और उसमें प्ले करने की कोशिश करूँगा ताकि मेरा रिस्क कम रहे और अगर मार्केट मेरे फेवर में जाता है तो मेरा रिटर्न हाई रहे। ये सारी चीज़ें मैं आपको पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कभी-कभार क्या होता है लाइव मार्केट में नहीं देख पाते, नहीं अंडरस्टैंड कर पाते और अवेलेबल नहीं होते जिससे आपको अपडेट दिया जाए। ये चीज़ है। बाकी मैं कोशिश करूँगा टेलीग्राम ग्रुप में आपको बताने की कि आपको क्या करना चाहिए। बाकी मैंने आपको वीडियो के अंदर पूरी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं। पैंतीस हज़ार के नीचे आपको शॉर्ट में रहना चाहिए।
सेम आपको Nifty 14,700 के नीचे अगर ट्रेड करता रहता है, 14,700 के नीचे आप शॉर्ट में ही रहिए, 14,700 के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो आप शॉर्ट मत करिए। ये क्लियर व्यू है और क्लियरिटी के साथ मैंने आपको बता दिया है यहाँ पे। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।